तो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है भाई? तो उम्मीद करता हूँ सभी भाई ठीक होंगे। तो यहाँ पे TFT unlock tool का यहाँ पे एक नया अपडेट आ, आ चुका है। जैसे कि मैंने आपको बोला था भाई, टीएफटी के अंदर जल्द ही आपके ईएमआई नंबर रिपेयर का भी ऑप्शन यहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा। वैसा ही यहाँ पे एक नया अपडेट निकल के आया। सबसे पहले इसे यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे, यहाँ पे Password देंगे भाई टीएफटी, बड़े अक्षरों में आपको यहाँ पे टीएफटी यहाँ पे डायल कर देना और उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो भाई टीएफटी के नए फीचर यहाँ पे कुछ यहाँ पे निकल के आए हैं, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे बात करें सैमसंग की, सैमसंग के मोबाइल को आप यहाँ पे फ्लैश कर सकते हैं। जैसे ओडियन मोड में, डाउनलोडिंग मोड में आप अपने मोबाइल को फ्लैश करते हैं, फ्लैश कर सकते हैं, रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। एमटी के जितने भी मोबाइल आ रहे हैं भाई, 2023 वाले जितने मोबाइल आए हैं एमटी के, उनकी एफआरपी रीसेट कर सकते हैं आप बड़ी आसानी से। यहाँ पे एसपीडी के जो मोबाइल है वो यहाँ पे कुछ ऐड कर दिए गए, जिसमें एसपीडी सीपीयू लगा हुआ है। सैमसंग के जो भी सेट है ए जीरो थ्री है, जैसे ए जीरो थ्री कोर है, तो ये मोबाइल यहाँ पे सैमसंग के एसपीडी सीपीयू वाले हैं जो कि यहाँ पे ऐड कर दिए गए। आप यहाँ पे एफआरपी निकाल सकते हैं, प्लस फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं। जबरदस्त अपडेट है भाई। उसके बाद यहाँ पे ईएमआई नंबर की बात करें, जो भी आपके मोबाइल आ रहे हैं भाई, यहाँ पे ईएमआई नंबर रीड करने का ऑप्शन यहाँ पे और राइट करने का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं, रिबूट भी कर सकते हैं आप जो है नॉर्मल मोड में। उसके बाद इंपॉर्टेंट अपडेट है भाई, जबरदस्त अपडेट है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट करके यहाँ पे क्रिएट डेस्कटॉप एक आइकन रख लेंगे और यहाँ पे इंस्टॉल कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने में थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगेगा, थोड़ा इंतजार करते हैं भाई। जैसा कि आपको पता है हंड्रेड परसेंट वर्किंग टूल है, ज़बरदस्त टूल है। मैंने कुछ वीडियो आपको दिखाई भी है, मोबाइल टेस्ट करवा के भी दिखाया है। जो इसमें एरर था पिछली बार मैंने आपको बताया था भाई, जो एमटीके के जो ड्राइवर नहीं ले रहा था, जो भी एरर था वो कैसे सोल्व करना वो मैंने आपको बता दिया। तो भाई इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई, टाइम टू टाइम मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ। जो भी टूल होते हैं भाई सभी मैं आपको यहाँ पे पूरी डिटेल में बताता रहता हूँ कौन सा टूल कैसे काम करेगा। वैसे एक ज़बरदस्त अपडेट निकल के आया भाई, ज़बरदस्त टूल है, तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल होने देते हैं। मैं एक बार इसके फीचर यहाँ पे बता देता हूँ। जो भी हमारे न्यू सब्सक्राइबर भाई हैं तो उनको इसके फीचर बता देता हूँ, और जो हमारे ओल्ड सब्सक्राइबर भाई हैं उनको मैं यहाँ पे बता देता हूँ इसके अंदर ईएमआई नंबर कैसे रिपेयर करेंगे, ठीक है। तो ज़बरदस्त टूल है भाई, शायद हो सकता है इसका इंटरफेस में भी कुछ यहाँ पे चेंजिंग हुई हो, वो भी यहाँ पे देखने वाले। फीचर कहाँ पे ऐड किए गए हैं ईएमआई नंबर रिपेयरिंग वाले, तो यहाँ पे ये देखिए सब कुछ यहाँ पे डिटेल में बताया हुआ, कौन से मॉडल की एफआरपी कैसे रीसेट कर सकते हैं आप। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पे फिनिश कर देंगे, ठीक है। इंस्टॉलेशन खत्म हुई हमारी। उसके बाद यहाँ पे TFT unlock tool है, इसको डबल क्लिक करके यहाँ पे ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा ओपन हो चुका है भाई। यूजर नेम आईडी Password की यहाँ पे बात करें, ऑटोमेटिक इसके अंदर यहाँ पे आ जाता है। देखिए कुछ भी नहीं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे ऑटोमेटिक इसके अंदर जो डेस्कटॉप आपका यहाँ पे लाइसेंस किया है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाती है। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन पे टिक कर देंगे, सिंपल यहाँ पे ये लॉगिन होना यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। जो भी है इसकी ये फॉर्मेलिटी है वो सब ये चेक कर लेगा कि कनेक्ट है या नहीं है, लास्ट अपडेट है या नहीं है, जो भी है। और उसके बाद आपको ये खुल के यहाँ पे मिल जाएगा भाई, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार करते हैं, एक बार ओपन होने देते हैं। तो ये लीजिए ओपन हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बात करें, सबसे पहले ये एमआई पे खुला है। एमआई के यहाँ पे काफी सारे मॉडल यहाँ पे वो जो है पुराने थे वो सभी यहाँ पे, जैसे ये देखिए नोट इलेवन यहाँ पे न्यू वाला मोबाइल यहाँ पे ऐड कर दिया, फाइव जी मोबाइल है, ब्रोम मोड में कर सकते हैं, ऑथ मोड, मोड में कर सकते हैं, यूएफएस इसके अंदर यहाँ पे चिप लगा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका एंड्रॉइड वर्जन यहाँ पे ट्वेल्व आया हुआ है, ट्वेल्व अपडेट आया, उस पर भी ये वर्क करने वाले यहाँ पे ये देखिए सब कुछ यहाँ पे बता दिया है। <coughs> वॉल्यूम अप एंड डाउन दबा के लगाएंगे आपका ब्रोम मोड में, ऑथ मोड में ऑटोमेटिक बाईपास करके आपको दे देगा। उसके बाद यहाँ पे ये कुछ मॉडल ऐसे हैं जो आपको रिकवरी मोड में कनेक्ट करवाने पड़ेंगे। उसके बाद ये कुछ एम थ्री मॉडल है, ये ईडीएल मोड में कनेक्ट करवाना पड़ेगा। एफ वन मॉडल है, ये ईडीएल मोड में आपके कनेक्ट होंगे। जो ईडीएल वाले है वो सब उनके सामने यहाँ पे ईडीएल मोड लिखा हुआ है, ठीक है। तो वो आप यहाँ पे ईडीएल मोड में यहाँ पे बाईपास कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे भाई मॉडल नंबर आपको सेलेक्ट कर लेना, उसके बाद इरेज एफआरपी कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, बूट लोडर अनलॉक कर सकते हैं, रीलॉक कर सकते हैं। और भी यहाँ पे एमआई अकाउंट बाईपास करने का ऑप्शन मिल जाता है, डायरेक्ट अनलॉक एफआरपी का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फीचर की बात करें, फीचर पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, इरेज एफआरपी यहाँ पे कर सकते हैं आप, जो है रीसेट पासकोड भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, एडीबी मोड में वर्क करेगा ये, ठीक है। एडीबी इनेबल कर सकते हैं आप यहाँ पे, जो आपके नए मोबाइल आ रहे हैं, ठीक है, एंड्रॉइड वर्जन जो ट्वेल्व है, थर्टीन है, वो विदाउट रूट आप यहाँ पे एडीबी इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद रीसेट एमआई अकाउंट का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, एमआई अकाउंट भी आप यहाँ पे रीसेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एमआई अकाउंट बाईपास करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे मेथड दिए हुए तीन मेथड से आप ट्राई कर सकते हैं। फर्स्ट से नहीं हो रहा सेकंड ट्राई करें, सेकंड से नहीं हो रहा थर्ड से यहाँ पे ट्राई करें, ठीक है। तो एम आई रीलॉक की जो प्रॉब्लम होती है वो भी आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। इंस्टॉल ड्राइवर का ऑप्शन यहाँ पे दे दिया, एमटीपी के जो भी ड्राइवर है आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। एमटीपी वाले जो मोबाइल एफआरपी बाईपास कर सकते हैं, रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं एमटीपी मोड में। उसके बाद रीड इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन यहाँ पे फास्ट बूट में मिल जाता है। इरेज एफआरपी आप फास्ट बूट में भी कर सकते हैं। जो एमआई के मोबाइल है, रीसेट एमआई अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, अनलॉक बूट लोडर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रिबूट टू ईडीएल मोड में लेके जा सकते हैं। अगर आपको अपने मोबाइल ओपन नहीं करना, टेस्ट पॉइंट नहीं लगाना, तो आप अपने मोबाइल को रिबूट करके ईडीएल मोड में लेके जा सकते हैं। उसके बाद रीसेट ईएफएस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फर्स्ट बूट मोड में आप यहाँ पे ईएफएस रीसेट कर सकते हैं। रिकवरी की बात करें, रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, यहाँ पे एमआई अकाउंट बाईपास करने का, एफआरपी रीसेट करने का वो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एफआरपी रीसेट कर सकते हैं, यहाँ पे फॉर्मेट डाटा कर सकते हैं, फॉर्मेट स्टोरेज कर सकते हैं, वाईपीएफएस कर सकते हैं, यहाँ पे वाईपीएफएस स्टोरेज कर सकते हैं, यहाँ पे जो है आपका एपीके वो यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं, यहाँ पे डिसेंबल अपडेट कर सकते हैं, टी डब्ल्यू आर पी का जो अपडेट होता है उसे डिसेंबल कर सकते हैं, शोमी के रीसेट करने का एमआई अकाउंट यहाँ पे रीसेट कर सकते हैं, ठीक है। काफी अपडेट दिया भाई यहाँ पे, जबरदस्त अपडेट है, काफी सारे फीचर यहाँ पे ऐड कर दिए गए हैं। यहाँ पे मीटा मोड में बात करें, रीड इन्फॉर्मेशन, ये एफ आर पी, यहाँ पे reset M I account, factory reset, unlock boot loader, relock boot loader और यहाँ पे रिबूट टू मीटा मोड में लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो ये एम आई की बात है। एम आई के मोबाइल को यहाँ पे आप फ्लैश भी कर सकते हैं। इंटरफेस की बात करें यहाँ पे भाई खूबसूरत सा इंटरफेस है, यहाँ पे थोड़ा सा चेंजिंग हुआ है। उसके बाद लिनोवो में बात करें, लिनोवो में भी वही सेम है। यहाँ पे मॉडल नंबर आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। देखिए कितने सारे मॉडल यहाँ पे ऐड कर दिए गए। इरेज एफआरपी कर सकते हैं, erase FRP second method मिल जाता है, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, unlock boot loader, relock boot loader का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं फीचर में यहाँ पे। उसके बाद इरेज एफआरपी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, read information bypass MTP mode में आप यहाँ पे बाईपास कर सकते हैं, जैसे Youtube वगैरह वगैरह ओपन करते हैं वैसे कर सकते हैं, ठीक है। सैमसंग की बात करें यहाँ पे सैमसंग में भी जबरदस्त अपडेट आया। सैमसंग के मॉडल यहाँ पे सबसे पहले आप देखिए भाई कितने सारे यहाँ पे ऐड कर दिए गए हैं। देखिए एडीबी इनेबल कर सकते हैं, एस सेवन जो है आपका, ये देखिए लगभग भाई जबरदस्त यहाँ पे काफी सारे मॉडल ऐड कर दिए गए हैं। यहाँ पे एम जीरो थ्री भी आया था यहाँ पे, शायद वो एस पी डी वाला है, यहाँ पे ऐड कर दिया, वो भी इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो फीचर की बात करें तो भाई यहाँ पे ये देखिए अलग अलग होने वाले, अलग अलग मॉडल के अलग अलग फीचर होने वाले हैं, ठीक है।
जो ईडीएल मोड वाले हैं उसकी बात करें, यहाँ पे इरेज एफआरपी कर सकते हैं, इरेज केजी लॉक कर सकते हैं। केजी लॉक भी बाईपास करने का ऑप्शन आ गया भाई, जबरदस्त अपडेट है यार। ईडीएल मोड वाले यानी कि क्वालकॉम वाले सेट भी कर सकते हैं भाई। इरेज एमडीएम भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बात करें एमटीके वाले जो अच्छे होंगे इरेज एफआरपी कर सकते हैं। यहाँ पे शायद इसमें फीचर भी दिए गए हैं, तो यहाँ पे ये देखिए फीचर भी दिए गए, वन क्लिक में एफआरपी बाईपास कर सकते हैं। यहाँ पे रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, इंटर डाउनलोडिंग मोड में लेके जा सकते हैं ये। और यहाँ पे एडीबी इनेबल करके आप वन क्लिक में एफआरपी निकाल सकते हैं भाई। रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, एमटीपी वाले ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हैं, बाईपास एफआरपी कर सकते हैं, रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, इरेज एफआरपी कर सकते हैं, रीसेट पासकोड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, एडीबी का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है भाई, बाईपास कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कुछ और फीचर है, कुछ और मॉडल है जो एमटीके वाले उनकी बात करें तो यहाँ पे भाई रीड इन्फॉर्मेशन ये तो वो सब सेम है। यहाँ पे यहाँ पे ईडीएल वाली बात करें अब इरेज एफआरपी ये एमडीएम वाला वही सेम है यहाँ पे। और इस साइड फीचर लगभग सभी के सेम ही होने वाले हैं। थोड़ा बहुत यहाँ पे कुछ कुछ मॉडल में यहाँ पे चेंजिंग है, कुछ में यहाँ पे ईएमआई नंबर रिपेयर करने का ऑप्शन यहाँ पे आ गया है भाई, या ये देखिए, ठीक है। तो अब बात करें ईएमआई नंबर कैसे रिपेयर करेंगे, ठीक है। रूट होना चाहिए आपका सैमसंग का मोबाइल, रूट होना चाहिए, ये लिखा हुआ है, ठीक है। रूट मोड में आप ईएमआई नंबर रिपेयर कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे फीचर की बात कर लेते हैं दोबारा से, ठीक है। यहाँ पे फीचर ये तो मैंने बता दिया। उसके बाद ओडियन वाले जो फीचर आए हैं, नए फीचर आए हैं, रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, रीड पीआईटी फाइल आपकी होती है उसे रीड कर सकते हैं, यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं। यहाँ पे 2017 वाले जो मोबाइल हैं वो आप यहाँ पे क्वालकॉम के इरेज एफआरपी कर सकते हैं, ठीक है। एमटीपी में इरेज एफआरपी कर सकते हैं। 2023 वाले जो मोबाइल है E F S E N G F S आपको यहाँ पे राइट करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे कॉल का जो ऑप्शन होता है वो आप रिमूव कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर ब्रेक हो जाता है आपका, कोई एरर आता है उसे फिक्स कर सकते हैं। बेसबैंड है ईएमआई नंबर का जो है एरर होता है उसे आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं। उसके बाद ये रिपेयर ईएमआई की बात करें, ओरिजिनल ईएमआई रिपेयर कर सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके मोबाइल में आपको पता नहीं क्या ईएमआई नंबर थे, क्या है क्या नहीं, वो आप यहाँ पे रिस्टोर कर सकते हैं ओरिजिनल से। और जो आपको एरर आता है रूट करने के बाद की बात है भाई, ये सभी रूट होंगे उसके बाद ही वर्क करेगा ये, ठीक है। ईएमआई नंबर आपके नल हो जाते हैं, खाली हो जाते हैं, कुछ भी नहीं दिखाता आपको, बेसबैंड नहीं आता, कुछ नहीं आता, उसे आप यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। पैच कर सकते हैं। Network EMI number by chance आपने रिपेयर कर दिया, उसके बाद नेटवर्क नहीं आ रहा तो वो आपको पैच करने की जरूरत होती है भाई, उसको आप यहाँ पे कर सकते हैं। वाईफाई को फॉरगेट कर सकते हैं यहाँ पे, रीसेट ईएफएस कर सकते हैं। मोर फी यहाँ पे मोर भी यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिला, इसको यहाँ पे देखे तो भाई राइट ये ईएनजी मॉड्यूल, ये जरूरत कब पड़ती है जब ईएमआई नंबर रिपेयर कर रहे हो ना भाई, उसमें आपको एरर निकल के आता है, तो उस केस में आपको मॉड्यूल फाइल जो आपकी होती है, मॉड्यूल जो भी है, तो वो आपको चेंज करने की आवश्यकता होती है, तो वो आप यहाँ पे राइट कर सकते हैं, ठीक है। मैनुअल रीसेट करने का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे। सेट सी में कुछ सिग्नल का यहाँ पे ऑप्शन है, इसके बारे में बात करेंगे जब आवश्यकता होगी भाई। अभी तो नया अपडेट आया, देखते क्या एरर निकल के आएगा, क्या फीचर होने वाले हैं। यहाँ पे EMI number, serial number, WiFi, ये सब आप रिपेयर कर सकते हैं। रिपेयर पे क्लिक कर देंगे, ईएमआई नंबर पंद्रह डिजिट के आपको यहाँ पे डालने पड़ेंगे, उसके बाद रिपेयर पे क्लिक करें, ठीक है।
जबरदस्त है, रूट होना चाहिए मोबाइल, उसके बाद ही वर्क करेगा। उसके बाद ओडियन क्या मैंने यहाँ पे बता दिया। और मॉडल की बात करें तो और मॉडल में यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर ये मैंने आपको बता दिए, एडीएल वाले ये फीचर बता दिए, कुछ और मॉडल यहाँ पे सेलेक्ट करके देखें तो वो सब यहाँ पे सेम है लगभग ई एम आई नंबर वाले, वो आपको यहाँ पे बता दिए मैंने। एक बार शोमी में दोबारा चले तो शोमी में कुछ मॉडल है वगैरह वगैरह कुछ यहाँ पे सेलेक्ट करके एक बार चेक करें तो शायद और तो कुछ नहीं है। शोमी में क्वालकॉम वाला एक सेलेक्ट करके देखो तो शोमी में तो कोई यहाँ पे एक्स्ट्रा ऑप्शन नहीं है। उसके बाद नोकिया की बात करें तो भाई नोकिया में आपको आना है, नोकिया पे यहाँ पे टिक करने के बाद यहाँ पे नोकिया के कुछ मॉडल आ जाते हैं जो कि आप यहाँ पे सेलेक्ट करके देख सकते हैं। ब्रो मोड में होंगे आपके। एसपीडी वाले भी कुछ मॉडल यहाँ पे हैं जो कि आप यहाँ पे एसपीडी वाले की मोबाइल की इरेज एफआरपी कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं। फीचर की बात करें रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, इरेज एफआरपी कर सकते हैं, रीसेट पासकोड कर सकते हैं और उसके बाद रीड इन्फॉर्मेशन एमटीपी मोड में भी आप ले सकते हैं, बाईपास एफआरपी कर सकते हैं, इंस्टॉल ड्राइवर भी कर सकते हैं इसके अंदर ही, ये तो एमटीपी वाले सभी में कर सकते हैं भाई। फास्ट बूट मोड में इरेज एफआरपी कर सकते हैं, आपको मोबाइल को ओपन नहीं करना, कुछ नहीं करना, आप फास्ट बूट मोड में कर सकते हैं। वाइप डाटा आप यहाँ पे कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं। उसके बाद ब्रोम मोड वाले की बात करें तो और मॉडल आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेने हैं, कुछ और मॉडल आप यहाँ पे सेलेक्ट करके देख सकते हैं। एसपीडी वाले तो यही है, ब्रोम वाले में यहाँ पे स्कूटी में कुछ चेंज हो जाता है। इरेज एफआरपी कर सकते हैं, factory reset, unlock boot loader, relock boot loader, factory reset plus FRP आप यहाँ पे कर सकते हैं। दो मेथड आपको देखने मिल जाती है, ये भी कोई खास वाली बात नहीं है। यहाँ पे सैमसंग का जबरदस्त अपडेट आया भाई, सैमसंग ये बाई नंबर रिपेयर कर सकते हो, वो जबरदस्त अपडेट है यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे जो आपके हवाई के मोबाइल है उसकी बात करें तो कुछ मॉडल तो आपके यहाँ पे ये देखिए, ठीक है, इरेज एफआरपी कर सकते हैं ईडीएल मोड में। कुछ मोबाइल ऐसे हैं जो आपके टेस्ट पॉइंट से होंगे, होनर के कई मोबाइल होते हैं जो टेस्ट पॉइंट आपको लगाने की जरूरत होगी। मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, यहाँ पे ये देखिए one point zero erase FRP test point जैसे होनर सेवन है, सेवन एक्स है, वो आपको टेस्ट पॉइंट लगा के बाईपास कर सकते हैं। जबरदस्त अपडेट है, जबरदस्त मॉडल है भाई साहब, इतने मॉडल ऐड कर दिए गए हैं यार, बता नहीं सकता आपको, किसी और बॉक्स डोंगल में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलते यार। उसके बाद यहाँ पे बात करें इरेज एफआरपी कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, अनलॉक बूट लोडर, हवाई आईडी बाईपास कर सकते हैं, ये वो सब सेम है। फीचर की बात करें, फीचर में भी passcode, read information, ADB enable करके एफआरपी निकाल सकते हैं, ये भी सब सेम है। फास्ट बूट मोड में वही बूट लोडर अनलॉक और read information, wipe data, factory reset, वो सब सेम है। इन्फिनिक्स की बात करें तो वही सेम से कुछ फीचर है यहाँ पे। इन्फिनिक्स के भी काफी सारे मॉडल यहाँ पे ओथ वाला ओथ पे होएगा, एफआरपी रीसेट करनी वो कर सकते हैं। ईडीएल वाला है तो सामने ईडीएल लिखा आएगा, एसपीडी का कोई सीपीयू है तो एसपीडी लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है, वो सब यहाँ पे खास बात है। जबरदस्त अपडेट दिया भाई, फीचर लगभग वही सेम है, थोड़ा बहुत चेंज हो जाता है कुछ कुछ मॉडल के साथ। एप्पल की बात करें तो एप्पल में तो आपको काफी सारे अपडेट देखने को मिले हैं। एप्पल में मैंने आपको बताया था भाई जो है इसके अंदर अभी जैसे मैंने आपको बताया कि ईएमआई नंबर का अपडेट आएगा, अभी इसके अंदर एप्पल का भी अपडेट आने वाला है। जैसे आप बिना आपके मोबाइल को जो है जेल ब्रेक किया, आप यहाँ पे फाइनली जो है आपकी सिम वर्क के साथ आप यहाँ पे बाईपास कर सकते हैं। जबरदस्त अपडेट आने वाला है, इसका भी अपडेट जल्द आने वाला है, इसका भी थोड़ा इंतजार कीजिए भाई, ठीक है। वो सब मैंने यहाँ पे आईफोन का पिछली बार आपको बता दिया था, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, रीड इन्फॉर्मेशन वही सेम है। अगर आपको यहाँ पे भाई अपने मोबाइल का जो पासकोड बाईपास करना है तो सबसे पहले बैकअप ले ले आप अपने मोबाइल का, उसके बाद इरेज करके बैकअप रिस्टोर कर सकते हैं, ठीक है। वो सब फीचर आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है, इरेज ऑल कर सकते हैं। स्क्रीन लॉक यहाँ पे लगा हुआ, आप यहाँ पे बाईपास कर सकते हैं। एमडीएम का मोबाइल है, यहाँ पे सिग्नल नहीं आएगा, उसमें सिम नहीं चलेगा, उसकी आप यहाँ पे ध्यान रखिए, ठीक है। रैम डिस्क का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे पर्पल मोड में आप serial number, wifi, Bluetooth address वो सब यहाँ पे रिपेयर कर सकते हैं। इसके ऊपर सीरियल नंबर के ऊपर भी मैं ज़बरदस्त वीडियो बनाने वाला हूँ, जल्द आपको बताने वाला हूँ। ये भी खास फीचर है भाई। सीरियल नंबर रिपेयर करने का मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। आपका wifi, serial number, Bluetooth address तीनों आपके आपस में जुड़े होते हैं, ठीक है। तो आपको आई क्लाउड बाईपास करना है परमानेंट, उसका भी इसमें सोल्यूशन है, वो आपको मैं जल्द बताने वाला हूँ भाई। आराम आराम से सभी भाइयों बता देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करो भाई। वीवो में आएंगे, मॉडल नंबर आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। वीडियो वीवो में ये देखिए क्वालकॉम के कितने सारे सेट यहाँ पे दिए हुए हैं, ब्रोम मोड में आपके दिए हुए, ईडीएल वाले भी आपके यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और बात करें तो और भी काफी सारे यहाँ पे ब्रोम वाले ही हैं लगभग। और ऊपर चले तो यहाँ पे ईडीएल वाले, क्वालकॉम वाले पहले सपोर्ट नहीं करता था, अब क्वालकॉम वाले काफी सारे यहाँ पे सपोर्ट करता है। Vivo Y twenty, twenty I, twenty S सब इसमें हो रहे हैं भाई। अब तो जबरदस्त अपडेट आ गया है, आपको किसी और बॉक्स डोंगल में जाने की जरूरत ही नहीं है भाई, इसमें ही आप ट्राई कर सकते हैं। इरेज एफ आर पी कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, सेव फॉर्मेट कर सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फॉर्मेट एफ एस का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। ये सब ईडीएल मोड में काम करने वाले रीसेट एफ एस कर सकते हैं, वाइप कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, एफ आर पी यहाँ पे निकाल सकते हैं। न्यू वाले जो मोबाइल है उसको फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, ईडीएल मोड में फॉर्मेट कर सकते हैं, रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, इरेज एफ आर पी कर सकते हैं, रीसेट पासकोड कर सकते हैं, वो सब मैंने बता दिया। इंस्टॉल ड्राइवर वाला वही फीचर है यहाँ पे, ये भी वही फीचर है भाई। फॉर्मेट कर सकते हैं, बूट लोडर अनलॉक कर सकते हैं। एमटीके की बात करें, एमटीके में आएंगे, उसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी पे आएंगे, सिक्योरिटी पे वही फैक्ट्री रीसेट प्लस एफआरपी कर दो, यहाँ पे बात खत्म, और कुछ नहीं करना। वीवो के मोबाइल में कोई एरर आ रहा है, डेमो रिमूव करना है, वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसकी सहायता से सेव फॉर्मेट कर सकते हैं आप अपने मोबाइल को। रीड इन्फॉर्मेशन का तो यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट और एफआरपी का option, unlock boot loader, relock boot loader का ऑप्शन यहाँ पे ये जो है इरेज एफआरपी, और यहाँ पे सेव फॉर्मेट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। ये जबरदस्त अपडेट है। उसके बाद वीवो के बाद यहाँ पे बात करें मीडिया टेक की। मीडिया टेक में सिक्योरिटी में यहाँ पे आप अपने मोबाइल की सब मैंने बता दिया था, वही सेम है। यहाँ पे erase F R P, erase F R P Samsung की कर सकते हैं, यूनिवर्सल एफआरपी यानी कि किसी मोबाइल की कर सकते हैं, ये यूनिवर्सल मेथड है भाई। उसके बाद ओथ बाईपास यहाँ पे भाई साहब unlock boot loader, factory reset, format partition file, यहाँ पे डिसेंबल एम आई अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, पार्टीशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रीलॉक बूट लोडर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है भाई, पार्टीशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, वो सब यहाँ पे है भाई। फ्लैश कर सकते हैं यहाँ पे, फ्लैश फाइल देके ओथ फाइल ओथ, ये भी मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। ओथ वाले जो मोबाइल आ रहे हैं भाई, ओथ बाईपास कई मोबाइल ऐसे आ रहे हैं, ओप्पो के आ रहे हैं, कई ऐसे आ रहे हैं भाई, वो सब मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप स्कैटर फाइल देखिए, यहाँ पे फ्लैश कर सकते हैं, सिंपल यहाँ पे क्लिक करके स्कैटर फाइल देखिए, यहाँ पे आप सिंपल अपने मोबाइल को फ्लैश कर सकते हैं।
टेक्नो की बात करें यहाँ पे टेक्नो के काफ़ी सारे मॉडल दिए गए। टेक्नो का आप यहाँ पे मॉडल सेलेक्ट कर सकते हैं। यूएफएस यानी नए मोबाइल आ रहे हैं, यूएफएस जिसमें लगी हुई है, एक ईएमएमसी आती है आपकी, एक यूएफएस चिप आती है, तो वो सब यहाँ पे ऐड कर दिए गए। सैमसंग के यहाँ पे एसपीडीसीपी वाले यहाँ पे जो है टेक्नो के एसपीडीसीपी वाले भी कर दिए, जिसमें फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, इरेज एफआरपी कर सकते हैं। फीचर की बात करें, read information, erase FRP, reset passcode, read information, bypass FRP, install driver का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वही सेम ये रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं भाई, यहाँ पे रीसेट फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, अपने मोबाइल का बूट लोडर अनलॉक कर सकते हैं। ब्रोम मोड की बात करें यहाँ पे भाई, यानी कि आपका जो मीडियाटेक पोर्ट लेता है उसकी बात करें तो यहाँ पे भाई वही सेम से फीचर यहाँ पे थोड़ा बहुत चेंज है, लेकिन वही same factory reset unlock boot loader erase FRP वही सेम है। क्वालकॉम की बात करें तो यहाँ पे क्वालकॉम वही फ्लैश फाइल आप देके अपने मोबाइल को यहाँ पे फ्लैश कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे, फ्लैश फाइल देके फ्लैश कर सकते हैं, सिंपल सा। यहाँ पे यूजर डेटा इरेज कर सकते हैं, मैनुअल भी कर सकते हैं। जब पार्टीशन फाइल आपकी यहाँ पे शो हो जाएगी तो मैनुअल भी आप उसको क्लिक करके कर सकते हैं, लेकिन उसमें आपको डर है कोई और फाइल यहाँ पे करप्ट हो जाए, डिलीट हो जाए, तो फॉर्मेट पार्टीशन कर सकते हैं, इरेज, इरेज यूजर डेटा कर सकते हैं, इरेज एफआरपी कर सकते हैं सैमसंग के मोबाइल की, वो सब फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं भाई। यूनिवर्सल की बात करें, यूनिवर्सल का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यूनिवर्सल में यहाँ पे आईटेल के कुछ मोबाइल यहाँ पे दिए गए, आप यहाँ पे देख पा रहे हो आईटेल के कितने मोबाइल है, मोटोरोला के मोबाइल है, एचटीसी के मोबाइल है, वो सब यूनिवर्सल वाली यहाँ पे अलग से ऐड कर दिया है। जो एस यहाँ पे आईटेल के एसपीडीसीपी वाले का, काफी नए मोबाइल आ रहे हैं, जिसमें erase FRP, factory reset, unlock boot loader, relock boot loader, erase FRP कर सकते हैं। इरेज एफआरपी सेकंड मेथड देखने को मिल जाता है। फीचर की बात करें वही सेम है भाई, read information, erase FRP, reset passcode, read information, bypass FRP यहाँ पे कर सकते हैं, ड्राइवर इंस्टॉल करने का ऑप्शन, इरेज एफआरपी करने का ऑप्शन, वो सब यहाँ पे factory reset fast boot mode में भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, वो सब इसके अंदर यहाँ पे देखने को मिल जाता है भाई। जबरदस्त अपडेट निकल गया है। उसके बाद स्नैपड्रैगन यानी जो है आपके एसपीडीसीपी वाले, उसकी बात करें यहाँ पे ईएमआई नंबर आप यहाँ पे डाल के यहाँ पे ईएमआई नंबर रिपेयर कर सकते हैं, जिसमें भी एसपीडीसीपीओ लगा हुआ सभी मोबाइल के यहाँ पे यहाँ पे ईएमआई नंबर रिपेयर कर सकते हैं। दो ईएमआई नंबर रिपेयर करने का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। फ्लैश भी कर सकते हैं अपने मोबाइल को, इरेज एफआरपी भी कर सकते हैं, फॉर्मेट डाटा भी कर सकते हैं, erase FRP fast boot mode में भी कर सकते हैं, फैक्ट्री रीसेट भी कर सकते हैं अपने मोबाइल को, यहाँ पे रिबूट भी कर सकते हैं नॉर्मल मोड में। यहाँ पे ईएमआई नंबर रिपेयर करने का ऑप्शन आपको देखने को मिल गया है। जबरदस्त अपडेट है भाई, ईएमआई नंबर रिपेयर कर सकते हैं जो भी आपके मोबाइल आ रहे हैं। एसपीडीसीपीयू जिसमें लगा हुआ है, एलजी के मोबाइल यहाँ पे दिए गए, एलजी के मोबाइल यहाँ पे सेलेक्ट करके इरेज एफआरपी कर सकते हैं। इरेज एफआरपी दो मेथड आपको देखने को मिल जाते हैं, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, अनलॉक बूट लोडर कर सकते हैं, रीलॉक बूट लोडर करने का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। एंड्रॉइड की बात करें, एंड्रॉइड पे जो है क्लिक करना है, एपीके इंस्टॉल करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एपीके यानी आपके जो ऐप होते हैं आप मैनुअली इंस्टॉल कर सकते हैं, यहाँ पे इस टूल में ऐप सेलेक्ट करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं मोबाइल में। यहाँ पे जनरल की बात करें वो भी से, सब सेम है। यहाँ पे आप रीड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, यहाँ पे ऑल ऐप का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद रिमूव कर सकते हैं उस ऐप को, डिसेंबल करना वो कर सकते हैं, इंस्टॉल करना वो कर सकते हैं, वो आप मोबाइल से भी कर सकते हैं, टूल से करना चाहे तो टूल से भी कर सकते हैं। आसूस पे क्लिक करेंगे, आसूस के कुछ मोबाइल यहाँ पे दिए गए हैं जिसमें इरेज एफआरपी वही सेम है भाई, factory reset, boot loader, unlock, relock वाला वही है, सेम ही है यहाँ पे, ठीक है। टेस्ट पॉइंट की बात करें, यहाँ पे आपको टेस्ट पॉइंट नहीं मिल रहा है किसी मोबाइल का, कैसे कनेक्ट होएगा, क्या करना है, वो आप यहाँ पे क्लिक करके टेस्ट पॉइंट आप देख सकते हैं कौन से मोबाइल का कहाँ पे टेस्ट पॉइंट दिया गया है, आप कोई से भी मोबाइल का यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जबरदस्त अपडेट निकल के आई है भाई, जबरदस्त टूल है, जबरदस्त फीचर है भाई साहब, किसी और बॉक्स डोंगल में आपको बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलते। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई, जबरदस्त अपडेट दे दिया, हंड्रेड परसेंट वर्किंग टूल है, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलो भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई साहब। थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई, फिर मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में। और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। वीडियो पसंद आई है भाई, पसंद क्यों नहीं आएगी यार, इतनी मेहनत से अपडेट लेके आया हूँ, इतनी मेहनत से आपको पूरे फीचर यहाँ पे समझा दिए। वीडियो तो मेरे को पता है हंड्रेड परसेंट आपको पसंद आई है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना भाई, जिसको भी ये टूल अच्छा लगा है। और इस्तेमाल करो भाई, सभी दूसरे टूलों को आप भूल जाओगे, ठीक है, इस्तेमाल करो। थैंक यू फॉर वॉचिंग मेरे भाई, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी वीडियो देखने चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलो भाई।